नमस्कार दोस्तो आज हम घर में ही पनीर पिज्जा की रेशिप्ट बनाने वाले हैं लोगंडोन के सब्सक्माई में बाहर का पिज्जा छाना हेली नहीं होगा तो अगर फिज्जा खाने का मन करें तो घर में बने हुए बेश से आप इस पनीर पिज्जा को आसानी से तयार कर सकते हैं तो चलिए शूरू करते हैं यह पहले हम पीजा बेस बना लेंगे इसके लिए मैं ने एक कटोरी मैदा लिया है कि इसमें आधा चमश नमक डालेंगे एक चमज पिसी हुई छीने डालनी है एक चमज बेकिंग पाउडर और आधा चमज बेकिंग सोडा डालेंगे सबी इंग्रेडियन्स को अच्छी तरह से मिला लेंगे अब इसमें थोड़ा थोड़ा पानी मिलाकर हम इसे गुंत लेंगे ज्यादा टाइट डव नहीं बनाना है एकदम सॉप्ट डव बना कर तैयार कर लेंगे दोस्तों मारकेट में रेडिमेट बेस मिलता है अगर आप रेडिमेट बेस पर पिज़ा बनाना चाहते है तो किस तरह से बनाना है बीना ओवन के इसकी रेसिपी भी मैंने अपनी यूट्यूब चैनल पर डाया रखी है उसका लिंक में डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी आप चेक कर सकते हैं एक ही बार में जादा पानी नहीं डालना थोड़ा थोड़ा करके पानी डालिए दोस्तों बेस अगर अच्छा बनेगा तो पीज़ा भी बहुत अच्छा बनकर तयार होगा इसलिए बेस बनाते हैं वक्त वीशेश सावधानी के साथ धीरी धीरी आसानी से एकदम सॉप्ट कर लेना है हमने इसे गूंत लिया है आप देख सकते हैं मैंने बहुत ही सॉप्ट आठा गूंत लिया है इसे हम ढखकर 15-20 मिनिट तक रख देंगे जिससे कि यह एक्टिविट हो जाएगा और अच्छे से पूलने लगेगा 15 मिनिट के बाद इसे एक बार फिर से अच्छी तरह से मसल लेना है यह हाथ में चिपक रहा है इसमें थोड़ा सा तेल डाल कर हम इसे मसल लेंगे अब दोनों हातों से इस तरह से इसका गोला बना लेना है बेलने के लिए हम इसका गोला बना कर तयार करेंगे इसे बेल कर पिजब इस तयार कर लेते हैं थोड़ा सुखा हाटा लेंगे अब इसे अच्छी तरह से बेल लेंगे ज़्यादा पतला नहीं बेलना मोटा मोटा बेलेंगे दोस्तो अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ इसाथ बेल नोटिफिकेशन आउन कर दीजिए जिससे कि हमारे आने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहेगा दोस्तो हमने यहाँ पीजा बेस बनाने के लिए येस्ट का इस्तमाल नहीं किया है किसी किसी को येस्ट से ऐलर्जी भी होती है तो बेकिंग सोडा और बेकिंग पाउडर का इस्तमाल करके भी इस तरह से अच्छा पीजा बेस आप भर पर ही रेडि कर सकते है हमने इसे बेल लिया है आप देख सकते हैं ज्यादा पतला नहीं बेला थोड़ा मोटा ही बेल लिया है अब एक फॉर्क लेना है कोई भी स्टील फॉर्क भी आप यूज़ कर सकते हो और इस तरह से हम इन पर दाने बना लेंगे छोटे छोटे गड़े कर लेने हैं हमारा पीज़ा बेस बिल्कुल तयार है और अब गैस पर हमने एक लोहे का पैन रखा है आप कोई भी पैन रख सकते हैं उसके उपर मैंने एक नॉंस्टिक की पैन रखा है अब इसमें हम पीज़ा बेस डालेंगे थोड़ी देर तक हमें एक साइड से इसे सेक लेना है अब हम इसे पलट देंगे अब दूसरी साइड से हम इस पर पीज़ा टॉपिंग लगाएंगे धेर सारी पीज़ा टॉपिंग लगानी है बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा इससे एक चमन से हम पीज़ा टॉपिंग को बेस पर अच्छी तरह से फैरा लेंगे यह मैंने मौजरीला चीज ग्रेट करके रखा है अब इस पर मौजरीला चीज स्प्रेड करेंगे धेर सारा चीज डालेंगे हम पीज़ा में तब यह चीज़ी पनीर पीज़ा बहुत अच्छा टेस्टी बन कर तेयार होगा हमने चीज को बेस पर अच्छे तरह से स्प्रेड कर लिया है यह मैंने पनीर क्यूब्स शिमला मिर्च ओनियन और टोमाटो काट कर रखे हैं अब हम पीज़ा की टॉपिंग कर लेंगे शिमला मिर्च प्याज टमाटर और पनीर के साथ हम इस पर टॉपिंग करेंगे अब हम इस पर पनीर क्यूब्स रखेंगे पनीर क्यूब्स को एकदम छोटा छोटा कट लिया है अब देखिए यह बहुत ही अच्छा लग रहा है और उतना ही टेस्टी यह बनकर तयार होगा पर से इस पर बचा हुआ चीज डालेंगे जितना ज़्यादा चीज पीज़ा में डाला जाता है उतना ही पीज़ा टेस्टी बनता है तो हम यहाँ बिल्कुल भी कंजूसी नहीं करेंगे धेर सारा चीज डाला है हमने पीज़ा में बहुत ही बड़िया पीज़ा की टॉपिंग बनकर तयार हुई है हमारी और अब इससे डखकर पका लेंगे ग्यास को एकदम धीमे अज पर रखेंगे इस पर हम चीली फ्लेक्स डालेंगे अगर आपके पास पीजा हर्व्ज है तो पीजा हर्व्ज पी डाल सकते हैं मेरे पास नहीं है खतम हो गया है पीजा की कम्प्लीट टॉपिंग हो चुकी है और अब हम इसे ढपकर पका लेंगे चलिए इसे चेक करते हैं देखिए यह पक चुका है और बहुत ही बड़िया चीजी पनीर पीज़ा बनकर बिल्कुल तयार है इसे अब निकाल लेंगे आप देख सकते हैं बहुत ही यमी लग रहा है करें शेयर करें और सब्सक्राइब करें धन्यवाद